Hello and welcome everyone. दोस्तों आइए देखते हैं Google के कुछ बहुत ही interesting and useful search tips and tricks. Point number one, reverse image search. वैसे तो हम लोग Google पे इमेजेस सर्च करते हैं, जैसे कि ताज एम एच एल ताजमहल हमने सर्च किया, यहाँ हम इमेज में जाते हैं और इस तरह से हमें ताजमहल का ये इमेजेस दिखाई देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप Google में इमेज को रिवर्स सर्च भी कर सकते हैं? यहाँ देखिए, इसे मैं मिटा देता हूँ और यहाँ देखिए एक आपको कैमरा का आइकॉन नज़र आ रहा है, इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप किसी भी डोमेन का यूआरएल टाइप कर सकते हैं या फिर अपने फ़ोन या फिर लैपटॉप या डेस्कटॉप से कोई भी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ एक फ़ोटो अपलोड करता हूँ, देखिए ये अभी यहाँ पे अपलोड हो रहा है और अपलोड होते ही ये उसकी उस फ़ोटो के सारे डिटेल्स बता देगा। ये फ़ोटो है ताजमहल का और ताजमहल से रिलेटेड सर्च रिजल्ट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। जबकि यहाँ देखिए मैंने इस फ़ोटो का नाम कुछ अलग रखा हुआ था, मैंने इसका नाम रखा था रेड फोर्ट, उसके बावजूद इसने पहचान लिया है कि ये ताजमहल है। इसी तरह से एक और फ़ोटो सपोज़ हम लोग अपलोड करते हैं, यहाँ पे इस कैमरे वाले आइकॉन पे जाएंगे और यहाँ से एक फ़ोटो अपलोड करते हैं। सपोज़ यहाँ पे देखिए ये एक फ़ोटो मैंने सेव कर रखा है और नाम दिया है सनी लियोनी। इसे हमने सर्च किया, लेकिन ये यहाँ पे बता रहा है कि this photo is that of Narendra Modi ji. यहाँ देखिए मैंने ये नाम कुछ दूसरा ही रखा था और नरेंद्र मोदी से रिलेटेड सारे रिजल्ट्स यहाँ आपके सामने हैं। दोस्तों नेक्स्ट जो tips and tricks है वो है play games in Google search. क्या आप जानते हैं कि Google के सर्च बॉक्स में ही कई सारे गेम्स इनबिल्ट हैं और आपको जब कोई काम ना हो और आप बोर फील कर रहे हो तो आप गेम्स खेलकर अपना टाइम पास कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ मैं टाइप करता हूँ flip a coin, F L I P A C O I N. यहाँ मैंने टाइप किया फ्लिप ए कॉइन और ये देखिए ये फ्लिप हो रहा है। ये इस तरह से हेड्स एंड टेल्स फ्लिप हो जाएगा और ये आ गया टेल्स। इसी तरह से आप डाइस भी रोल कर सकते हैं। For example D I C E dice R O L L E R, मैंने टाइप किया डाइस रोलर, तो अब देखिए ये डाइस को रोल कर रहा है। फिर से रोल करते हैं डाइस को, फिर से रोल करते हैं डाइस को। इसी तरह से आप अलग-अलग गेम्स खेल सकते हैं। मैं और भी कुछ गेम्स आपको दिखाता हूँ। P A C dash M A C Pacman, ये इस तरह से आ गया पैकमैन। अब आप यहाँ क्लिक करके इसे खेल सकते हैं। वैसे ही और भी कई सारे गेम्स हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। For example <clears throat> S O L I T A I R E solitaire game काफ़ी पॉपुलर गेम है, आप इसे भी खेल सकते हैं यहाँ पे इजी। नाउ यहाँ देखिए इस तरह से आप खेल सकते हैं।
मैं कुछ और गेम्स आपको दिखाता हूँ। Minesweeper, M I N E S W W E P E R, यहाँ आप इसे खेल सकते हैं माइन स्वीपर गेम को, मीडियम, इजी, हार्ड। इसके अलावा मैं और एक दिखाता हूँ आपको, प्ले स्नेक। यहाँ ये काफ़ी पॉपुलर स्नेक वाला गेम है जिसे आप खेल सकते हैं कुछ इस तरह से। Next Google search tips and tricks है यूज़फुल टूल्स। क्या आप जानते हैं Google में इन बिल्ट कई सारे टूल्स हैं जिन्हें आप इस्तेमाल करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ मैं दिखाता हूँ आपको कैलकुलेटर, और यहाँ देखिए ये आ गया कैलकुलेटर। अब आप यहाँ अपने हिसाब किताब जो चाहें कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ आपको मिलेगा और भी कई सारे टूल्स जैसे कि M E T R O N O M E metronome मिलेगा। यह है मेट्रोनोम। यहाँ पे आपको मेट्रोनोम की डिफिनेशन भी मिल जाएगी। It is a device that produces an audible click और other sounds at a regular time interval. यहाँ से हम टाइम इंटरवल ज़रा सा बढ़ा लेते हैं और फिर इसे प्ले करते हैं तो देखिए ये इस तरह से रेगुलर इंटरवल पे इस तरह का साउंड निकालता रहेगा। इसके अलावा एक बहुत ही यूज़फुल टूल है जो है कलर पिकर। यहाँ मैंने टाइप किया कलर पिकर। अब देखिए यहाँ से आप कलर पिक कर सकते हैं और यहाँ से आप उसका जो आर जी बी कोड है और ये जो हेक्स कोड्स होते हैं ये आप कॉपी करके अपने जहाँ भी इस्तेमाल करना हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ब्लू इस तरह से यहाँ देखिए हेक्स का ये कलर, ये कोड चेंज हो रहा है। यहाँ पे अगर हम रेड सेलेक्ट करते हैं तो रेड के अलग-अलग शेड्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं, येलो, ग्रीन। नेक्स्ट जो tips and tricks है Google का वो है वेदर देखना। अगर आपको किसी जगह का वेदर देखना है तो आप यहाँ टाइप कीजिए W E T H E R weather और फिर आप टाइप कर सकते हैं पिन कोड या फिर सिटी का नाम या फिर स्टेट का नाम या फिर कंट्री का नाम। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ अपना पिन कोड डालता हूँ seven one three three zero five. ये देखिए ये यहाँ दिखा दिया थर्टी वन डिग्री फ़ारेनहाइट मेरा लोकल जो टेम्परेचर है। इसके अलावा मैं अगर यहाँ टाइप करूँ वेदर लंदन तो ये लंदन का दिखाएगा, ये देखिए सेवनटीन डिग्री सेल्सियस। इसी तरह से अगर मैं पेरिस का टाइप करूँ P E R I S, P A R I S, तो ये पेरिस का हो गया 23 डिग्री सेल्सियस। इसी तरह से अगर मैं न्यू यॉर्क का देखता हूँ तो ये दिखाएगा weather of New York is 22 degree Fahrenheit. तो इस तरह से आप दुनिया के किसी भी कोने का वेदर Google में बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। नेक्स्ट जो Google search tips and tricks है वो है डेफिनेशन ऑफ ए वर्ड। उसके लिए हमें यहाँ पे टाइप करना होगा define E L E C T R O N I C S. Suppose हमें किसी चीज़ का डेफिनेशन चाहिए तो हमें इस तरह से टाइप करना होता है डिफाइन और उसके बाद जिस वर्ड का डेफिनेशन हमें चाहिए। यहाँ देखिए आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का डेफिनेशन मिल गया। इसी तरह से अगर हम चाहें तो डिफाइन कंप्यूटर टाइप कर सकते हैं। ये देखिए computer is an electronic machine that can store, find and arrange information. Define a suppose library, L I B R A R Y, तो ये देखिए लाइब्रेरी का डेफिनेशन, ए रूम और building that contains a collection of books etcetera. दोस्तों नेक्स्ट जो Google tips and tricks है वो है finding time of a place. आप दुनिया में किसी भी प्लेस का समय पाप, जान सकते हैं Google में। फॉर एग्जांपल मैं तो अभी इंडिया में हूँ लेकिन मुझे लंदन का टाइम पता करना है तो मैं टाइम इस तरह से टाइप करूँगा टी I am E, उसके बाद स्टार मार्क्स दूंगा और L O N D O N और फिर स्टार मार्क्स क्लोज, एंटर करते हैं। यहाँ देखिए लंदन का टाइम दिखा रहा है सेवन इस टू साढ़े सात बज रहे हैं सुबह के वहाँ पे। उसी तरह से अगर हमें पोर्टलैंड का जानना है तो ये पोर्टलैंड ओरेगन यूएसए का टाइम अभी साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। अगर हमें यहाँ पे जानना है सपोज़ कराची के A R A C H I Karachi का जानना है तो ये साढ़े ग्यारह बज रहा है वहाँ पे। C O L O M B O Colombo का जानना है तो ये आ गया कोलंबो में अभी बारह बज रहे हैं दोपहर के। इसी तरह से अगर हमें नेपाल के काठमांडू का जानना है तो ये यहाँ टाइम बताएगा, देखिए बारह बज के पंद्रह मिनट हो रहा है काठमांडू में। दोस्तों नेक्स्ट जो सर्च रिजल्ट, जो नेक्स्ट जो search tips है Google का वो है फाइंडिंग सनराइज और sunset of a place. Suppose हमें फाइंड करना है S U N R I S C sunrise in Tokyo, तो मैंने टाइप किया सनराइज़ टोक्यो, तो ये दिखा रहा है सनराइज़ सुबह चार फोर्टी फोर ए एम। वैसे ही अगर हमें टोक्यो का सनसेट जानना है तो इस तरह से हम टाइप करेंगे सनसेट टोक्यो, तो यहाँ देखिए सनसेट इतने बजे होगा, छः बज के फिफ्टी टू पी एम पे होगा। वैसे ही अगर हमें सनसेट जानना है सपोज़ लंदन का, तो ये आया लंदन, यहाँ देखिए लंदन में रात के नौ बजे सनसेट होगा। अगर हमें सनराइज़ जानना है तो इस तरह से लिखेंगे सनराइज़ ऑफ लंदन। यहाँ देखिए सुबह पाँच बज के फोर्टीन ए एम पे सनराइज़ होता है लंदन में। दोस्तों नेक्स्ट जो Google Search के tips and tricks है वो है किसी वेबसाइट से रिलेटेड दूसरे वेबसाइट को फाइंड करना। सपोज मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ R E L A T E D related, colon देंगे और फिर बिना कोई स्पेस दिए अमेज़न डॉट कॉम। तो यहाँ देखिए ये रिजल्ट में क्या दिखाएगा, अमेज़ॉन छोड़कर इन अमेज़ॉन की तरह जो दूसरे वेबसाइट्स हैं उनसे रिलेटेड जो भी रिजल्ट है वो यहाँ दिखाएगा। यहाँ देखिए अमेज़ॉन से रिलेटेड है Walmart dot com, Overstock dot com, इस तरह के रिजल्ट ये दिखा रहा है, लेकिन अमेज़ॉन को ये नहीं दिखाएगा। इसी तरह से अगर हमें देखना है यहाँ पे suppose YouTube dot com, YouTube की तरह और कितने वेबसाइट्स हैं, तो यहाँ देखिए वाइमियो, गेम स्पॉट, ट्विच, फ्लिकर, ये सारे वेबसाइट्स रिलेटेड हैं समथिंग लाइक यूट्यूब। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे टाइप करते हैं सपोज Google, तो Google की तरह और दूसरे कौन से वेबसाइट्स हैं यहाँ दिखा रहा है। देखिए याहू है, बिंग है, Google याहू Search है, हॉटबॉट है, डक डक गो है। दोस्तों नेक्स्ट जो Google tips and tricks है वो है do maths in the search box itself. Suppose यहाँ मैं टाइप करता हूँ eight into six plus eighty eight, तो eight into six plus eighty eight ये दिखा देगा वन थर्टी सिक्स। सपोज मैं करता हूँ eighty five into ninety six minus six three nine eight, अब देखिए ये रिजल्ट दिखा दिया वन फाइव सिक्स टू। इसी तरह से अगर हम टाइप करें यहाँ पे suppose ten times ten, ten time ten is equal to hundred होता है, तो यहाँ पर दिखाएगा ये देखिए हंड्रेड। अगर हम दिखाएं लिखें यहाँ पर ten times eight five six zero, तो ये यहाँ दिखा देगा एक five six zero into ten is equal to double zero. वैसे ही हम टाइप कर सकते हैं twenty percent of five hundred, तो ये दिखा देगा twenty percent of five hundred is hundred. Suppose यहाँ फाइव हंड्रेड की जगह हम लिख देते हैं eighty five this this this, तो ये यहाँ दिखा देगा twenty percent of this is this. दोस्तों नेक्स्ट जो नेक्स्ट और जो लास्ट tips and tricks है Google Search का वो है use Google Search as a converter. हम इस सर्च बॉक्स को एक कन्वर्टर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। सपोज हम यहाँ टाइप करते हैं थर्टी एट से degree into Fahrenheit, thirty eight degree Celsius into Fahrenheit, तो ये यहाँ दिखा दिया thirty eight degree is equal to hundred point four Fahrenheit. अगर हम यहाँ थर्टी एट की जगह सपोज करते हैं एट्टी फाइव, तो ये क्या दिखाता है देखते हैं, eighty five degree Fahrenheit Celsius is equal to one eighty five degree Fahrenheit. इसी तरह से हम करेंसीज को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। Suppose one dollar to Indian rupees, तो ये दिखा देगा one dollar is equal to seventy four point four three. वैसे ही अगर हमें यहाँ टेन डॉलर्स करना है तो ये दिखाएगा यहाँ ten dollars equal to seven forty four point two eight rupees. इसी तरह से हम लेंथ को भी कन्वर्ट कर सकते हैं, वेट को भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि वन मीटर इंटू फीट, तो ये दिखाएगा one metre is equal to three point two eight feet. अगर इसे हम चेंज करें सपोज़ टेन फीट तो ये दिखा देगा। यहाँ पे अगर हम इतना फीट करें तो ये कन्वर्ट होता जाएगा। वैसे ही हम वज़न को भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि वन के जी टू ग्राम, तो ये यहाँ दिखाएगा, देखिए वन के जी को वन थाउजेंड ग्राम। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये Google search tips and tricks पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार एंड कीप लर्निंग।